नमस्कार शालीनी पेच पे आपका स्वागत है थैंक्यू सो मच गाइस आप लोग मुझे इतना प्यार दे रहे हैं और डेली अपनी अपनी रेसिपी शेयर करने के लिए मुझे मैसिस कर रहे हैं वैसे भी हमारी रेसिपी बिगनर्स के लिए होती है जो मौम अपनी किचिन में फर्स टाइम उस रेसिपी को ट्राइ कर रही है उनको मेरी सभी रेसिपी बहुत पसंद आती है क्योंकि मैं अपनी रेसिपी में इजी टिप्स एंड ट्रिक्स और आप्शनल यानि आपकी घर में कोई चीज नहीं है उसकी जगे पर आपको क्या यूज करना है उसके साथ आपको शेर करती हूँ इसलिए आज मैं मलाई पूरी की रेसिपी इजी मेथर के साथ उन्हीं मौम्स के लिए लाई हूँ यदि इजी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजी शेर कीजी और सब्सक्राइब कीजी और मेरा बैल आइकॉन हिट करना ना भूलिए ताकि आप मेरी फ्यूटर पोस्ट का नोटिस्विकेशन आसानी से देख पाएं टैंक्यू सो मज शुगर सीरप बनाने के लिए मैंने एक कटोरी चीनी ली है यह 100 ग्राम चीनी है और आधा कप पानी है इसका हम शुगर सीरप बनाएंगे शुकर सीरप के लिए ये मैंने एक कटोटी चीनी ली है और ये आधा कप आनी है इसको मैं जब तक चीनी मैट नहीं हो जाती तब तक मैं इसे चलाती रहूंगी और इसकी एक तार की यानिकी एक तार से थोड़े कम की चिपची पीसिस की चाशनी त्यार कर लोगे कि शुकर मेल्ट हो गई है अब मैं इसमें बिल्कुल थोड़ा सा दूड़ डालूंगी दूड़ डालने से जो शुकर होती है उसकी गंदकी होती है वह अलग उचाती है और इससे शुकर सीरप साफ बनता है अभी आप दीखेंगे यहां पर इसकी थोड़ी गंदकी आ के महार की तरह फैंक दीजिए इस तरीके से गंदकी आ जाती है इस तरीके से पूरा शुकर सीरप साफ हो जाता है इसी तरीक से अब सारी गंदकी को एक कटूरी में निकानके फैंक दीजिए इसकी जगह पर आप नीबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं लेमन जूस भी यू देखिए किती गंदिकी रहती है यह गंदिकी निकल जाती है इसको डालने से हम चेक करेंगे यह देखिए चिप-चिपी से बन गई है चाशनी तियार हो गई है अब इसके हम फ्लेम बन कर देंगे मलाई पूरी बनाने के लिए हम आधा लीटर दूद लेते हैं और जब दूद को हम वाइल करते हैं तो उसको हम 300 ग्राम दूद करते हैं यानि कि उस दूद को हम गाडा करते हैं तब हम उसके मलाई पूरी बनाते हैं या फिर आप बजार से खुआ लाके मलाई पूरी बना सकत वनाई सकता। ड़ान गए उत्या ठाइक हो लाए कन जा धार में हम पाउडन के मिलें दिए जनल मिलें अब मेलेन सकते हैं थृषिनकों रेकिनी मैलम ऒशी अधी है अब का गारा हो जाएक पेस्ट हम उसे पतला करने के द्यूद का यूद्ग रेखे हैं बेकिंग पाउडर आप सोचते हैं अकर हम नहीं भी डालते हैं तो भी हमारी मलाई पूरी बहुत अच्छी बन जाती है पर बेकिंग पूर्डर डालने से उसके अंदर किस्पीनेस भर जाती है और आप मलाई पूरी काफी देर पीछे रखके भी खाते हैं तो वो प्रिस्पन तो एक धार में ही गिरना चाहिए और लेकिंग पाउडर हम अब हिना नहीं डालेंगी हम जब डालेंगे जब गैस ओन हो जाएगी तब हम इसके इसके मलाइपुरी हम बिगनर्स के लिए बना रहे हैं जो फर्स टाइम करते हैं कुछिन में आके कोई भी मिठाई बनाने के लिए तो इसके लिए हमने पहले तवा रखा है आप तबी पर फर्स टाइम बना रहे हो तो बहुत अच्छी बनती है यदि आप परफेक्ट हो जाती है मल किवल दो चम्मा चड़ाना है हमें जादा घी इसमें नहीं चड़ाना है किवल दो चम्मा चड़ाना है हम कड़ाई में फर्स टाइम मलाइपुरी इसलिए नहीं बताती है क्योंकि जब हम घी जादा ले ले लेते हैं तो जो मलाइपुरी होती है वो फ्लोट करती है जिसके आप पहले बना चुकी हैं, तो fry pan या कडाई किसी भी flat चीज़ते बना सकते हैं, ये घी गरम ऊचुका है, अब हम घैस धीमी कर देंगे, इसके अंदर हम ये baking powder डालाता, ये हम डालेंगे और अच्छी तरह ऐसे फैटेंगे, घी गरम ऊचुका है, अब हम इसमे एक साथ बैट में ही डालना है, और इसे मीडियम आज पर हमें सीखना है, जब तक ये गोल्डन नहीं हो जाती है, ये आप देख सकते हैं, आप कितनी जाली पढ़ना जाली है, आप कितनी जाली हो चुकी है, ये दिखिए अब गोल्डन हो चुकी है, अपास इसे हम, इसी से भी साथा से हम से फलर्ट देंगे, जब लीजे से भी गोल्डन हो जाएगी, तो इसे फिर हम निकाल लेंगे, ये देखिए, अब ये दोना तरफ से चुकी है, इस से यादा हम नहीं चलिकेंगे, ये इसके अंदर थोड़ा सा मुलाइम पन भी होना अच्छी है, तभी उसका अच्छा टेक्श्यर आता है, बस इसी तरीके से हम सारी बना लेंगे, और इसको इस तरीके की कोई भी चलनी इसको निकल जाए, अब मैं आपको फ्राइपें में बना के दिखाते हूं, अब इसमें भी घी चड़ा देंगे, बस इसमें बहुत कम घी चड़ाना होता है, इसलिए बस हम फ्राइपें में बना करती है, क्योंकि हमें मलाईपुरी फ्लोट नहीं चाहिए, अगर आप हो चुका है, हमने गैस धीमी कर दी है, और बस यह बैटर हम थोड़ा थोड़ा डालना है, अब थोड़ा दूर डालना है, क्योंकि यह आपस में चिपक नहीं जाए, एक साथ डालना है, आपको इदर उदर नहीं हिराना है, यह देखिए, अब यह चारों गोल्डन ब्राउन सीजाएंगे, यह मैं फिर पलट दूँगी, इस पे थोड़ा सा बनाने में थोड़ा सा यह होता है, क्या आपस में चिपक जाती है, इसलिए हम इसमें मना करते हैं, तब ही पे बनाने के लिए बोलते हैं, उदर वाली सीख गई है, अब यह वाली नहीं सीखिए है, उब कि और चुछी, नहीं सीख दूआ के लिए हैं, रे यहीं सीखिए है, क्युछी है, और बु एणगी आपस कि लिए नहीं सीखिए हैं, इड़िए हैं, इडिए वाली कि बाफसे हैं। आपको भी अतार लोगे और इसी तरीकी से में साली मलाइकुरी बना लोगे। जाशनी में में एकिक करके मलाइकुरी के डाल दूँगी और पांच मिट भीगने के बाद इसे बाहर निकाल लोगे। बस उपर नीचे करके इसे चला लोगे। पांच मिट बाद इसे निकाल लोगे। यह देखिए मलाइकुरी बन के त्यार है। यदि यह रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और एब भी पे मेरा पेज है कोकिंग एक्सपिनेस उसको जोइन कीजिए। यह देखिए। यह देखिए। यह देखिए। कर्टे यह देखिए